और बढ़ते हैं अगली बड़ी जानकारी की ओर। विधानसभा का विशेष सत्र, द्वितीय अनुपूरक बजट हुआ पास। चार हजार तीन सौ सैंतीस करोड़ का अनुपूरक बजट पास हुआ है। सदन में सीएम बघेल का बयान सामने आया, जहां राज्य की वित्तीय स्थिति मजबूत सीएम की तरफ से कहा गया। तो इस वक्त की बड़ी और अहम जानकारी आपको बताते चले कि chhattisgarh विधानसभा के विशेष सत्र का आज दूसरा और अंतिम दिन है। ऐसे में अब द्वितीय अनुपूरक बजट पेश हुआ है जो कि पास कर दिया गया है। आपको बताते चले कि चार हजार तीन सौ सैंतीस करोड़ का अनुपूरक बजट पास हुआ है। सदन में CM Bhupesh Baghel ने इसके बाद बयान भी दिया। उनकी तरफ से कहा गया राज्य की वित्तीय स्थिति मजबूत है। तो इस वक्त की बड़ी और अहम जानकारी chhattisgarh विधानसभा के विशेष सत्र से जुड़ी हुई। ज्यादा जानकारी के लिए रुख करेंगे हमारे सहयोगी अंकुश की ओर। अंकुश, विधानसभा का विशेष सत्र, द्वितीय अनुपूरक बजट पास हो गया है, क्या कुछ जानकारी?
देखिए, एक बड़ा विषय है कि द्वितीय अनुपूरक बजट जो है वो भी आ, आ, पास हो गया है और chhattisgarh विधानसभा का जो विशेष सत्र बुलाया गया है उस विशेष सत्र में आरक्षण विषय को लेकर संशोधन पर भी चर्चा चल रही है, विधेयक पर भी चर्चा चल रही है और उसके पहले आ, जो वित्तीय जो स्थिति है उसको सुधारने के लिए, उसमें बढ़ोतरी करने के लिए भी ये आ, जो रकम राशि है उसको मंजूरी दे दी गई है। फिलहाल इस पूरे विषय को लेकर अगर देखा जाए तो chhattisgarh के विधानसभा जो विशेष सत्र बुलाया गया था उसमें पहले से ही सरकार की तैयारी थी और सरकार अपनी तैयारी के हिसाब से इस बजट को लेकर जो प्रस्ताव है वो पटल पर रखा है और पटल पर रखे जाने के बाद जो ध्वनिमत है, जो संख्या बल है वो पार्टी कांग्रेस पार्टी के पास है, सरकार के पास है, तो उसके हिसाब से ये बजट जो है वो भी पारित हुआ है। और उसके बाद संशोधन विधेयक जो लाया गया है उस पर चर्चा अभी भी चल रही है और विधेयक पर कई तरह की तस्वीरें जो है सदन के अंदर देखने को मिली हैं। हंगामेदार स्थिति जो है वो शुरू से ही, सुबह से ही देखने को मिली थी और इन हंगामों के बीच कई तरह की तस्वीरें ऐसी भी सामने आई जो इसके पहले chhattisgarh विधानसभा में कभी नहीं देखी गई। विधेयक पर चर्चा के दौरान पक्ष और विपक्ष आपस में जो है भिड़ते हुए भी नजर आए, वो तस्वीर भी हमने आज देखी। और उसके अलावा अभी वर्तमान में जो आरक्षण विषय है उसको लेकर विपक्ष अपने तर्क रख रहा है और सत्ता पक्ष अपने तर्क रख रही है। हालांकि जो आरक्षण जो लाया जाना है करीब पचहत्तर फीसदी की जो तैयारी है सरकार की, वो तैयारी इसलिए है कि जो हाईकोर्ट का जो डिसीजन आया था और हाईकोर्ट के डिसीजन के बाद जो आरक्षण कम हुआ था जिन वर्गों का, उनको वैसा वही आरक्षण फिर से बहाल करने की तैयारी में सरकार ये जो विशेष सत्र बुलाया गया है उस पर चर्चा अभी चल रही है और चर्चा के बाद अभी माना जा रहा है कि महज आधे एक घंटे में जो विधेयक है वो भी पारित हो जाएगा और विधेयक पारित होने के बाद उसे राज्यपाल के पास भेजा जाएगा।
ठीक है अंकुश, बने रहिए। इस बीच बड़ी जानकारी सामने आ रही है, अपने दर्शकों को बताते चले विधानसभा के विशेष सत्र से जुड़ी हुई बड़ी जानकारी, जहां सीएम बघेल ने सरकार पर निशाना साधा है। आपको बताते चले कि प्रदेश में रोजगार के अवसर समाप्त हुए, ये CM Bhupesh Baghel की तरफ से कहा गया। विधेयक लाने में जल्दबाजी की गई। आपको बताते चले, माफ कीजिएगा, कि सीएम बघेल पर निशाना साधा गया, जहां पूर्व सीएम Raman Singh की तरफ से निशाना साधते हुए उन्होंने कहा कि प्रदेश में रोजगार के अवसर समाप्त हुए हैं, साथ ही साथ विधेयक लाने की जल्दबाजी की गई है। Raman Singh की तरफ से ये बयान दिया गया है। BJP सरकार ने कोर्ट में मजबूती से पक्ष रखा था। पूर्व सीएम की तरफ से लगातार घेराबंदी की जा रही है। इसे आपको रूबरू करा रहे हैं, जहां विधानसभा के विशेष सत्र से जुड़ी हुई बड़ी जानकारी आपको बताते चले कि अब इस सत्र के अभी समाप्त नहीं भी हुआ है, लेकिन उससे पहले ही अब आरोप प्रत्यारोप और बड़े बयानबाजी देखने को मिल रही है, जहां पूर्व सीएम Raman Singh की तरफ से निशाना साधा गया। उन्होंने साफ तौर पर कहा कि प्रदेश में रोजगार के अवसर समाप्त हुए हैं, विधेयक लाने में जल्दबाजी की गई है और साथ ही साथ BJP सरकार ने कोर्ट में मजबूती से पक्ष रखा था। ये बयान पूर्व सीएम Raman Singh की तरफ से दिया गया है। तो इस वक्त की बड़ी और अहम जानकारी से आपको रूबरू करा रहे हैं। लगातार जिस तरह से सत्र अपने समाप्ति की ओर बढ़ रहा है, वैसे वैसे अब घेराबंदी और बयानबाजी भी देखने को मिल रही है। ऐसे में अब पूर्व सीएम Raman Singh राज्य सरकार पर निशाना साधते हुए नजर आ रहे हैं। और हमारे सहयोगी अंकुश जुड़ चुके हैं। अंकुश, देखिए अब अभी तक सत्र समाप्त भी नहीं हुआ है, लेकिन आरोप प्रत्यारोप का दौर भी शुरू हो गया है और पूर्व सीएम की तरफ से निशाना साधा गया है।
देखिए अस्मिता, जो आरक्षण का जो संशोधन विधेयक है वो उस पर चर्चा चल रही है और बाकायदा पूरा समय दिया गया है पक्ष और विपक्षी दल के नेताओं के लिए कि वो आरक्षण को लेकर अपना पूरा जो जानकारी है वो साझा कर सकते हैं या आरक्षण को लेकर अगर उनकी कोई आपत्ति है तो वो आपत्ति भी सदन के अंदर साझा कर सकते हैं। विपक्षी दल के कई नेता जो है वो इस आरक्षण को लेकर सवाल खड़े, बहुत ज्यादा सवाल खड़े तो नहीं कर रहे हैं, लेकिन कुछ सवाल ऐसे हैं जो विपक्ष की तरफ से लाजमी भी माने जा रहे हैं, क्योंकि विपक्ष का स्पष्ट तौर पर कहना है कि जब सितंबर महीने में हाईकोर्ट का फैसला आया था तो सितंबर महीने में ही क्यों नहीं विशेष सत्र बुला लिया गया। उस दौरान विशेष सत्र बुला के हाईकोर्ट हाईकोर्ट के फैसले के बाद chhattisgarh में जो आरक्षण कम हुआ था उसकी बहाली की जा सकती थी। लेकिन अब विपक्ष कहीं ना कहीं आरोप लगाते नजर आ रहा है कि जिस तरीके से भानुप्रतापपुर में पांच तारीख को मतदान है और उसके ठीक पहले चार दिन पहले विधानसभा सत्र बुलाकर chhattisgarh के आदिवासी वर्ग को साधने की कोशिश है, वोट वोटों का फायदा उठाने की कोशिश यहां पर सरकार कर रही है, इसलिए दिसंबर में सत्र बुलाया गया है। अब मुख्यमंत्री भूपेश मुख्यमंत्री भूपेश बघेल और प्रदेश सरकार पर विपक्ष के जो नेता है या यूं कहा जाए कि पूर्व मुख्यमंत्री डॉक्टर Raman Singh सीधे सीधे स्पष्ट तौर पर यह आरोप लगा रहे हैं कि संशोधन विधेयक लाने में आपने जल्दबाजी की है। क्यों? क्योंकि इसके पहले आप हाई कोर्ट के निर्णय के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट गए हुए हैं। सुप्रीम कोर्ट से दो महीने बाद डिसीजन आ जाएगा तो डिसीजन का इंतजार कर लेते, हो सकता है कि सुप्रीम कोर्ट से आपको राहत मिल जाती, लेकिन अब अगर विधेयक ही लाना था तो आपको सुप्रीम कोर्ट नहीं जाना था। ये आरोप प्रत्यारोप जो है अब कहीं ना कहीं विपक्ष लगाते हुए नजर आ रहा है और विपक्ष और सत्ता पक्ष में तू तू मैं मैं या बहस की स्थिति इसीलिए बन रही है क्योंकि विपक्ष जो है स्पष्ट तौर पर इसका समर्थन तो कर रहा है आरक्षण के बिल को लेकर, लेकिन उनके सवाल यही है कि क्या केवल चुनाव में फायदा उठाने के लिए ये विशेष सत्र बुलाया गया है, और अगर दूसरी तरफ आप सुप्रीम कोर्ट भी गए हुए, सुप्रीम कोर्ट अगर आप गए हो तो आपको सदन नहीं बुलाना था, सत्र नहीं बुलाना था। तो इन आरोप प्रत्यारोपों के बीच अब बहस जो है अभी भी जारी है। विपक्ष की नेता जो है, विपक्ष दल के जो सदस्य है वो भी अभी अपनी बात रख रहे हैं और पूर्व मुख्यमंत्री डॉक्टर Raman Singh ने बजट को लेकर भी कहा है, उन्होंने कहा है कि अनुपूरक बजट में आप आपने हर विभाग के खर्चे गिनाए हैं, कौन से मद में कितना पैसा रखना है ये गिना दिया है, लेकिन बेरोजगारी दर को लेकर जिस तरीके से दावे किए जाते हैं वो दावे सच साबित क्यों नहीं हो रहे? क्योंकि अगर किसी भी विभाग में छोटी सी वैकेंसी भी खुल रही है तो उसमें हजारों और लाखों की संख्या में आवेदन हो रहे हैं, जो ये बताते हैं कि chhattisgarh में रोजगार खत्म हो गया है, अब रोजगार की व्यवस्था हो नहीं सकती। तो ऐसे लोगों को कैसे संतुष्ट किया जाएगा? कई तरीके के सवाल है और सवाल सदन के अंदर उठते हुए दिखाई दे रहे हैं।
बिल्कुल, बहरहाल बहुत बहुत शुक्रिया अंकुश तमाम जानकारी देने के लिए। तो अब सवाल बहुत हैं और ऐसे में अब यहाँ पर यह भी बन।